कैसे हो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। आज आप पढ़ेंगे class seven mathematics exercise 2.2 question number four and question number five, chapter है Fractions and Decimals यानी भिन्न एवं दशमलव। इस प्रश्नावली का पहला, दूसरा और तीसरा प्रश्न मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूं, लिंक मैं इस वीडियो के लास्ट में दे दूंगा, आप उन सवालों को भी देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले प्रश्न नंबर चार को सॉल्व करते हैं। प्रश्न नंबर चार स्टूडेंट्स हमसे क्या कहता है? हमसे कहता है कि छायांकित कीजिए यानी रंग भरिए या शेड कीजिए। किसको? फर्स्ट में हमसे कहा गया बक्सा ए के वृत्तों का एक बटा दो भाग। तो यहां पर बक्सा ए हमें दिया है, इसमें कुछ वृत्त दिए हैं, इन वृत्तों की संख्या का एक बटा दो भाग हमें छायांकित करना है, रंगना है। सेकंड में हमसे कहा गया है बक्सा बी के त्रिभुजों का दो बटा तीन भाग। यहां पर बक्सा बी है, इसमें कुछ त्रिभुज हैं, इन त्रिभुजों का दो बटा तीन भाग हमें छायांकित करना है। थर्ड में हमसे कहा है बक्सा सी के वर्गों का तीन बटा पांच भाग। यहां पर बक्सा सी है, इसमें कुछ वर्ग हैं, इन वर्गों का तीन बटा पांच भाग हमें छायांकित करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फर्स्ट की, बक्सा ए के वृत्तों का एक बटा दो भाग। तो यहां पर बक्सा ए दिया है, इसमें कुछ वृत्त दिए हैं। ये वृत्त कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, यानी बारह वृत्त दिए हैं। बारह वृत्तों का एक बटा दो भाग, यही तो हमसे कहा गया है। क्या कहा गया है? बक्सा ए के वृत्तों का एक बटा दो भाग, और बक्सा ए में कितने वृत्त हैं? बारह, तो बारह वृत्तों का एक बटा दो भाग। ठीक है, चलिए निकाल लेते हैं बारह का एक बटा दो। तो बारह और का का मतलब होता है गुणा, ठीक है, और फिर हम लिख देंगे एक बटा दो। अब यहां दो से ये बारह पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तो विभाजित कर देंगे दो से बारह कितनी बार में होगा? छह बार में हो रहा है। तो छह गुणा एक कितना होता है? छह कम छह, यानी हमें बारह वृत्तों में से छह वृत्तों को क्या करना है? छायांकित करना है। यहां बारह वृत्त हैं तो हमें इनके छह वृत्तों को क्या कर देना? छायांकित कर देना। तो चलिए कर लेते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, हमने इन्हें क्या कर दिया? छायांकित कर दिया। यही हमारा आंसर हो जाता है। एक बटा दो का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? किसी भी चीज का एक बटा दो होता है उसका आधा, ठीक है ना। चलिए अब हम सेकंड की बात कर लेते हैं। ये हो गया हमारा फर्स्ट, अब हम सेकंड कर लेते हैं। तो सेकंड में क्या है? बी के त्रिभुजों का दो बटा तीन भाग। तो बी में कितने त्रिभुज हैं? तीन तीन तीन, नौ त्रिभुज हैं। तो यानी नौ त्रिभुजों त्रिभुजों का कितना? दो बटा तीन भाग, दो बटा तीन भाग, ठीक है। तो नौ गुणा में दो बटा तीन, का का मतलब क्या? गुणा, ठीक है। अब यहां देखिए तीन से ये नौ पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तो कर लेते हैं, तीन तिया नौ, तीन से हमने नौ को विभाजित किया, तीन बार में ये विभाजित हो गया, तो हमें क्या मिलेगा? तीन गुणा दो, तीन दूनी छः। तो हमें क्या करना है, यहां पर ये नौ त्रिभुज दिए हैं, इनमें से छह त्रिभुजों को हमें क्या करना है, छायांकित करना है। तो कर लेते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, यही हमारा आंसर हो जाता है, आंसर। ओके, चलिए थर्ड पार्ट को कर लेते हैं। तो थर्ड पार्ट में हमें दिया बक्सा सी के वर्गों का तीन बटा पांच भाग। तो बक्सा सी में हमें कितने वर्ग दिए हैं, गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पांच और पांच पांच पंद्रह, ठीक है। तो लिखेंगे पंद्रह वर्गों का कितना, तीन बटा पांच भाग, तीन बटा पांच भाग। चलिए सॉल्व कर लेते हैं, पंद्रह का का मतलब गुणा और यहाँ तीन बटा पांच। अब पांच से ये पंद्रह पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तो कर लेते हैं, पांच इक्कम पांच, पांच तिया पंद्रह, तो हमें क्या मिलेगा, तीन गुणा तीन, पांच तो कट गया हमारा पूरा पूरा, ठीक है, तो तीन तिया नौ, यानी इसमें से हमें नौ व्रतों, नौ वर्गों को क्या करना है, छायांकित करना है। तो कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, ये हमारा हो गया आंसर। ठीक है, हमारा क्वेश्चन नंबर चार सॉल्व हो गया है। चलिए अब हम question number five को क्वेश्चन नंबर पांच में हमें दिया है ज्ञात कीजिए।
Students को
क्या ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर ए बी सी डी ये चार भाग दिए हैं और इन चार भागों में हमें दो दो ये प्रश्न दिए गए हैं, ठीक है। इन प्रश्नों का मान हमें ज्ञात करना है। पहला यानी ए का पहला प्रश्न है चौबीस का एक बट्टा दो और सेकंड है इसका छियालीस का एक बट्टा दो, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम ए को सॉल्व करते हैं, यानी ए का फर्स्ट पार्ट, यहां पर हमारा ये हल है, ठीक है। ए का फर्स्ट पार्ट और ए के फर्स्ट पार्ट में हमें क्या दिया, चौबीस का एक बट्टा दो, तो चौबीस का एक बट्टा दो, ठीक है ना। तो चौबीस का चौबीस लिखिए, का का मतलब क्या होता है, गुणा होता है, तो गुणा लगाइए और एक बट्टा दो लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए इस दो से ये चौबीस को अगर हम भाग देते हैं तो ये चौबीस बारह बार में पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा, हो जाएगा या नहीं, तो विभाजित कर देते हैं, दो एक कम दो और दो बारह कितना होता है चौबीस, यानी जब हम दो से चौबीस को भाग देंगे तो बारह बार में ये विभाजित हो जाएगा, यानी भागफल हमें कितना मिलेगा, बारह मिलेगा, ठीक है। तो इसके लिए आंसर क्या आ जाएगा, क्या बचा? बारह गुणा एक, यानी बारह एक कम बारह, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। और यहाँ पर दो एक बार में कैंसिल हुआ है तो बटे में हम एक नहीं लिखते हैं, ठीक है। इसका आंसर क्या? बारह बटा एक, बटे का एक हम नहीं लिखते हैं, जहाँ बटे में एक आता वहाँ हम केवल संख्या लिख देते हैं, ठीक है। तो बारह इसका आंसर हो गया। सेकंड की बात करें तो सेकंड में क्या दिया है हमें? छियालीस का एक बटा दो, यानी छियालीस का एक बटा दो। क्या करना है स्टूडेंट्स हमें? का की जगह गुणा लगाना है, यानी छियालीस गुणा एक बटा दो, ठीक है। अब इस दो से ये छियालीस पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तो हमें क्या करना, दो से छियालीस को भाग दे देना है, यानी दो से छियालीस को क्या करना, भाग देना है। चलिए भाग दीजिए, तो पहले चार में देंगे, दो दूनी चार, क्या बचेगा? चार में से चार जाएगा जीरो, फिर हम छह उतार लेंगे। अब हमें किसमें भाग देना, छह में, तो दो तिया छह, पूरा पूरा विभाजित हो गया, यहाँ शेषफल क्या बचा, जीरो बचा। इसी को कहते हैं कि पूरा पूरा विभाजित होना। पूरा पूरा विभाजित होने के बाद जो भागफल मिलता है वही हमारा क्या होता है, आंसर होता है, नहीं, ठीक है ना। तो दो से हम छियालीस को अगर भाग देते हैं तो हमें क्या मिलेगा, तेईस, ठीक है। अब हमें क्या मिला, तेईस गुणा एक, और बटे में क्या है, एक है, क्योंकि दो एक कम दो, दो एक बार में कटा और छियालीस कितने बार में कटा, तेईस बार में, ठीक है ना। तो तेईस गुणा एक कितना होता है, तेईस, और बटे में क्या आएगा, एक। जब बटे में एक आता तो उसे हम नहीं लिखते हैं, यही हमारा आंसर हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। अब हम बात कर लेते हैं बी की, किसकी, बी की। तो बी में हमें क्या दिया है, पहला दिया अट्ठारह का दो बट्टा तीन, पहला हमें दिया है अट्ठारह का दो बटा तीन। चलिए सॉल्व कर लेते हैं, अट्ठारह गुणा दो बटे में तीन, तीन से अठारह छह बार में कैंसिल हो जाएगा, तीन छंग अट्ठारह, तो आंसर क्या मिलेगा, छह गुणा दो, यानी छह दूनी बारह बटे में एक है, उसे हम लिखेंगे नहीं, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। सेकंड की बात कर लेते हैं, तो सेकंड में हमें क्या दिया है, सत्ताईस का दो बटा तीन, यानी सत्ताईस का दो बटा तीन, तो सत्ताईस का सत्ताईस लिखिए, ठीक है, और का की जगह गुणा लगाइए और फिर लिख दीजिए दो बटा तीन, तीन से सत्ताईस नौ बार में विभाजित हो जाता है, तो नौ लिख लीजिए, सत्ताईस को काट दीजिए, अब मिलेगा हमें नौ गुणा दो, नौ गुणा दो कितना होता है, अट्ठारह, और यहाँ तीन एक बार में कैंसिल हुआ है, इसलिए बटे में एक हम नहीं लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया हमारा बी के आंसर्स। अब हम बात कर लेते हैं सी की, ठीक है। तो यहां पर सॉल्व कर लेते हैं सी को। सी, सी का पहला हमें दिया है सोलह का तीन बटा चार, सोलह का तीन बटे में चार, ठीक है। तो क्या करना है स्टूडेंट्स, सोलह लिखिए, का का मतलब गुणा, और फिर तीन बटे चार, चार से सोलह पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, विभाजित कर लेते हैं, चार एक कम चार, चार चौक सोलह, तो हमें आंसर में क्या मिलेगा, चार गुणा तीन, चार तीन बारह, और बटे में एक है तो वो हम लिखेंगे नहीं, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। चलिए इसका सेकंड कर लेते हैं। तो सेकंड में हमें क्या दिया है, सेकंड में हमें दिया है छत्तीस का तीन बटा चार, छत्तीस का तीन बटा चार, सॉल्व कीजिए, छत्तीस का का मतलब गुणा और तीन बटा चार, तो चार से छत्तीस कितने बार में कैंसिल हुआ, चार नेम छत्तीस, ओके। फिर हम गुणा कर लेंगे, नौ गुणा तीन कितना आ जाएगा, नौ तीन सत्ताईस, ये हो गया हमारा आंसर, ओके। चलिए अब हम कर लेते हैं डी, डी को सॉल्व। तो डी का पहला हमें क्या दिया है, डी का हमें पहला दिया है बीस का चार बटे पाँच, बीस का चार बटे पाँच, ठीक है। सॉल्व कीजिए, बीस का बीस लिखिए, का का मतलब गुणा लगाइए, फिर चार बटे पाँच लिखिए। देखिए पाँच से बीस चार बार में पूरा पूरा कैंसिल हो रहा है, पाँच एकम पाँच, पाँच चौक बीस, तो क्या मिला हमें चार गुणा चार, चार चौक सोलह बटे में एक है, उसे हम लिखेंगे नहीं, ये हमारा आंसर हो गया। सेकंड की बात करें तो सेकंड में हमें क्या दिया है, पैंतीस का चार बटे पाँच, पैंतीस का चार बटे पाँच, ओके। पैंतीस का पैंतीस लिखना है, का का मतलब गुणा, और फिर चार बटे पाँच, पाँच से पैंतीस कितने बार में विभाजित हो रहा है, सात बार में, पाँच एक कम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, तो हमें क्या मिला सात गुणा चार, सात चौक कितना होता है अट्ठाईस, और बट्टे का एक हम लिखते नहीं है तो हमारा यही आंसर हो जाता है, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव के आंसर्स। उम्मीद करता हूं दोनों ही सवाल आपको समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं अपने अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।